नमस्कार, स्वागत है आपका आपकी क्लास में। आज हम यूनिट टू के दूसरे राइटर की बात करने चल रहे हैं। हमने शेक्सपियर कर लिया है, हमने मिल्टन कर लिया है और लास्ट क्लास में हमने किसको किया था आपको शायद ये भी याद होगा कि नहीं याद है। याद रखा करिए चीज़ें ताकि एग्ज़ाम तक कम से कम ना भूले, उसके बाद भूल भी जाएगा तब भी कोई बात नहीं। आज हम बात करने चल रहे हैं अलेक्जेंडर पोप की। अलेक्जेंडर पोप एक पोएट है और एटीन सेंचुरी के पोएट है। ब्रॉडली बात करें हम उनके एज की तो वो नियो क्लासिकल पोएट है और नियो क्लासिकल पीरियड इंग्लैंड में शुरू कब होता है? नियो क्लासिकल एज शुरू होता है 1660 से और ये चलता है 1798 तक। ये नियो क्लासिकल पीरियड का टाइमलाइन है, स्पैनिंग है। 1660 के पहले रेनेसांस था, पुनर्जागरण चौदह से लेकर के और 1660 तक। 1660 से नियो क्लासिकल शुरू होता है और 1798 पे एंड होता है। तो वो कौन सी चीजें हैं जो 1660 और 1798 में हुई जिसके वजह से दो ईयर्स को डेट मान लिया गया नियो क्लासिकल पीरियड की, ये थोड़ा सा जान लीजिए। वैसे ये मैं आपको बता भी चुका हूं जब मैं आपको फॉर्म्स एंड मूवमेंट्स करा रहा था तो नियो क्लासिकल पीरियड के बारे में बात आई थी, लेकिन आज मैं थोड़ा सा रिवाइज भी करवा देता हूं और रिवाइंड भी कर देता हूं। 1660 में रेस्टोरेशन हुआ था, restoration of monarchy, restoration of democracy और रेस्टोरेशन ऑफ थिएटर्स, ये तीन चीजों का रेस्टोरेशन है। आपको पता है कि 1649 में चार्ल्स फर्स्ट वाज बिहेडेड, उनकी हत्या कर दी गई थी और सोलह सौ उनचास से लेकर के और 1660 तक फॉर 11 इयर्स, अराउंड 12 इयर्स कह लीजिए, there was no king at all in England. तो that was the absence of monarchy, जिसको हम इंटररेग्नम कहते हैं या कॉमनवेल्थ पीरियड के नाम से जानते हैं। 1660 में पार्लियामेंट चार्ल्स फ़र्स्ट के बेटे चार्ल्स सेकेंड जो उस समय फ्रांस भाग गए थे, उनको बुलाती है और चार्ल्स सेकेंड को किंग बना दिया जाता है 1660 में। और उसी डेट से जो है नियो क्लासिकल पीरियड शुरू होता है, नियो क्लासिकल एज बिगिन होता है। और नियो क्लासिकल एज को ब्रॉडली हम तीन पार्ट्स में बांटते हैं। पहला पीरियड जो है वो रिस्टोरेशन पीरियड है, उसी को हम एज ऑफ़ ड्राइडन भी कहते हैं, जो 1660 से लेकर के और 1700 तक का चलता है। ये ड्राइडन का पीरियड है, ये रिस्टोरेशन पीरियड है। और 1700 से लेकर के 1745 तक का जो ये पीरियड है, 40 1700 से लेकर के 1745 तक के अराउंड का पीरियड, इसको जो है एज ऑफ़ पोप के नाम से जाना जाता है। एज ऑफ़ पोप के नाम से इसको जाना जाता है। और फिर 1745 से लेकर के 1798 तक का जो पीरियड है, इस पीरियड को हम एज ऑफ़ जॉनसन के नाम से जानते हैं। एज ऑफ़ जॉनसन के नाम से जानते हैं, age of Pope, age of Johnson. ये एज ऑफ़ पोप और एज ऑफ़ जॉनसन मिला करके पूरी एटीन्थ सेंचुरी है, पूरी एटीन सेंचुरी है। और अगर ये क्वेश्चन पेपर में पूछा जाता है कि अलेक्जेंडर पोप किस एज के पोएट हैं, तो आंसर सिंपल आपका हो गया आपकी अलेक्जेंडर पोप एटीन सेंचुरी के पोएट हैं। ये तो सेंचुरी का पोएट हो गया। और अगर ये पूछा जाए कि किस एज से बिलोंग करते हैं अलेक्जेंडर पोप, तो एक तो एज का नाम हो गया सीधा सीधा कि वो नियो क्लासिकल एज से बिलोंग करते हैं। नियो क्लासिकल पीरियड 1660 से सत्रह तक का है, एक वो हो गया। अगर उससे भी छोटी यूनिट पूछा जाए कि अलेक्जेंडर पोप किस एज के हैं, तो आप इसके साथ एक और जवाब दे सकते हैं कि एटीन सेंचुरी को ही एज ऑफ़ इनलाइटनमेंट कहा जाता है। क्या कहा जाता है? Age of enlightenment. Enlightenment का मतलब होता है प्रकाश, ज्ञान। ये ज्ञान का एज है, ये साइंटिफिक इंक्वायरी का एज है, ये प्रोज का एज है और ये रेशनैलिटी का एज है, ये माइंड का एज है, इसीलिए इसको एज ऑफ़ इनलाइटनमेंट कहा जाता है। तो Alexander Pope age of enlightenment के भी पोएट है, ये सब ऑप्शन पे डिपेंड करता है। और इसी एटीन सेंचुरी को ही एज ऑफ़ ऑगस्टन या ऑगस्टन एज के नाम से जाना जाता है।
ऑगस्टन एज भी एटीन सेंचुरी को या पूरे नियो क्लासिकल पीरियड को कहा जाता है। क्यों कहा जाता है? ऑगस्टन जो था, ऑक्टेवियस ऑगस्टस इसका नाम है, और he was the first Roman emperor, पहला रोमन एम्परर था। नेफ्यू था ये जूलियस सीजर का, जिसका नाम ऑक्टेवियस सीजर था, और वही ऑक्टेवियन ऑगस्टस के नाम से जो है किंग बनता है। और उसके पीरियड में लिटरेचर को बहुत ज़्यादा प्रोत्साहन दिया गया था, लिटरेरी फ्रेटर्निटी इंक्रीज कर रही थी और वह पैट्रॉन बन गया था, संरक्षक बन गया था। और उसके दौरान, उसके शासन के दौरान लिटरेचर खूब फ्लरिश किया था। और जो है वर्जिल जैसे पोएट ऑक्टेवियन ऑगस्टस के ही टाइम पर थे। और नियो क्लासिकल पोएट्स ने क्या काम किया था, इन्होंने क्लासिकल पोएट्स को इमिटेट करना शुरू किया था, उनकी नकल में कविताएं लिखना शुरू की थी और उनके लैटिन और ग्रीक वर्क्स का ट्रांसलेशन शुरू किया था। उन्होंने जो पोएट्री की थ्योरी बताई थी उस थ्योरी का इन्होंने पालन करना शुरू किया था, इसीलिए इनको नियो क्लासिकल भी कहा जाता है। क्लासिकल का मतलब ये होता है कि जो ग्रीक और लैटिन का हो, और यहाँ पर नियो क्लासिकल जो हुआ वो ग्रीक और लैटिन से फ्रांस आता है और फ्रांस से फिर इनके पास आता है, क्योंकि किंग ही फ्रांस से लौट करके आया था। तो फ्रांस में उसने फ्रांस के फैशंस के बारे में सुना था, फ्रांस के लिटरेचर के बारे में सुना था, फ्रांस के प्लेस के बारे में देखा था उसने, और उन सबको आकर के यहाँ पर इम्प्लीमेंटेशन उनका होता है और इसीलिए उसको नियो क्लासिकल पीरियड कहा जाता है, राइट। तो ऑक्टेवियन ए जो है, सॉरी ऑगस्टन एज इसी को कहा जाता है, एज ऑफ इनलाइटनमेंट इसी को कहा जाता है, और एटीन सेंचुरी इसी को कहा जाता है। और पूरे एटीन सेंचुरी का एक और नाम है जो मैथ्यू अर्नल्ड ने दिया है, उसको age of prose and reason कहा जाता है। क्या कहा जाता है एटीन सेंचुरी को? एटीन सेंचुरी को age of prose, age of prose and reason कहा जाता है। मतलब यह है कि इस सेंचुरी में प्रोज खूब ज्यादा लिखे गए थे जर्नल्स के फॉर्म में, Spectators, Tatler's, Examiner, the Review, right, इस टाइप के जो है जर्नल्स आना शुरू हुए थे एटीन सेंचुरी में। एटीन सेंचुरी नावल का भी एज है और नावल की तो खासकर शुरुआत ही एटीन सेंचुरी में होती है, और जो पहली नावल पब्लिश होती है वो एज ऑफ पोप के जमाने में ही होती है। 1700 कब हुई है? और रॉबिन्सन क्रूसो सबसे पहली नावल थी, 1719 में पब्लिश हुई थी। वो एज जो है एज ऑफ पोप के नाम से ही जाना जाता है।
और जो four wheels of English novelists हैं, इंग्लिश नॉवेल्स हैं, उन्होंने भी पोप के टाइम पर ही लिखना शुरू किया था, जिसमें नाम आता है सैमुअल रिचर्डसन का, जिसमें नाम आता है हेनरी फील्डिंग का, जिसमें नाम है टॉबियस स्मॉलेट का, जिसमें नाम है लॉरेंस स्टर्न्स का। इन चारों को Samuel Richardson, Henry Fielding, Tobias Smollett और लॉरेंस स्टर्न्स, इनको four wheels of English novels कहा जाता है। नॉवेल्स तो सब प्रोज फॉर्म में ही लिखे गए थे और इसीलिए इस एज को एज ऑफ प्रोज ही कहा जाता है। रीजन इसलिए कहा जाता है क्योंकि एटीन सेंचुरी के जो पोएट थे वो टोटली जो है रेशनल पोएट हो गए थे। रेशनल पोएट का मतलब यह है कि वो जो है इमेजिनेशन का यूज ना करके माइंड का यूज ज्यादा करते थे, इमोशंस का यूज नहीं करते थे, फीलिंग्स का यूज नहीं करते थे। वो बिलीव किस में करते थे? वो साइंस में बिलीव करते थे, साइंटिफिक टेम्परामेंट में बिलीव करते थे और फैक्ट्स में बिलीव करते थे। और इसलिए एटीन सेंचुरी की जो पोएम्स हैं वो भी ऐसे लिखी गई हैं, लगता है कि वो प्रोज में लिखी गई हों, बिल्कुल ऐसे फॉर्म में लिखी गई हों जैसे कि ऐसे अगर हम पोप की ही बात करें तो इनका एक वर्क था एसे ऑन मैन, एक वर्क था एसे ऑन क्रिटिसिज्म, एक वर्क था मोरल एसेज। ये नाम तो सबके एसेज हैं बट ये सब के सब पोएट्री के फॉर्म में लिखे गए थे, इसीलिए इसको age of prose and reason कहा जाता है। राइट, रेशनैलिटी यहाँ पर ज्यादा यूज होती थी इंस्टेड ऑफ इमेजिनेशन। इनके पहले का जो पीरियड था, जो रेनेसांस था, रेनेसांस पूरी तरीके से इमेजिनेशन का पीरियड है। रेनेसांस एक तरीके का रोमांटिक पीरियड था और इनके बाद जो पीरियड आता है वो भी रोमांटिक पीरियड आता है और ये जो बीच में होते हैं ये मैकेनिकल पीरियड के जो है लोग हो जाते हैं, रेशनल पीरियड के लोग हो जाते हैं, ये स्ट्रक्चर्ड लोग हो जाते हैं। स्ट्रक्चर्ड का मतलब ये है इन सब के साथ एक दिक्कत थी कि ये सब के सब एक ही तरीके के लिख रहे थे और एक ही तरीके का इन्होंने पोएट्री का फॉर्म अडॉप्ट किया था और जिसको हीरोइक कपलेट कहा जाता है। हीरोइक कपलेट आयम्बिक पेंटामीटर की राइमिंग लाइंस होती हैं और ये जो है ड्राइडन के टाइम से ही लेकर के और पोप के तक के टाइम तक जो है खूब बखूबी फ्लरिश किया है और यही बिल्कुल पेट पैटर्न बन गया था लोगों का, इसलिए भी इसको प्रोजाइक बन गया था। मतलब प्रोजाइक का मतलब होता है नीरस बन जाना, बोरिंग हो जाना। उनकी पोएट्री इसीलिए बोरिंग हो गई थी। नियो क्लासिकल कहा जाता है क्योंकि इन्होंने क्लासिकल ऐसे चीजें बारो किया था, उनकी स्टाइल्स को, उनकी टेक्निक को, और बिल्कुल उसी जिसे कहते हैं लीक का फकीर होना, बिल्कुल उसी लीक को पकड़ करके काम कर रहे थे और लीक को पकड़ करके काम करने के साथ साथ ट्रांसलेशन भी उन्हीं के वर्क का कर रहे थे। हम पोप की अगर बात करें तो पोप ने होमर की जो एपिक्स थी इलियड और ओडिसी, उसका उन्होंने ट्रांसलेशन किया था और उस ट्रांसलेशन के वजह से वो यूरोप, इंग्लैंड के सबसे धनी आदमी भी बन गए थे।
इतना ज़्यादा इन्होंने राइटिंग करी थी, राइट। तो कहने का सेंस ये है कि पूरा एज ही जो है एक तरीके से ट्रांसलेशन का एज है, पूरा एज ही इमेजिनेशन से शिफ्ट होकर के रेशनैलिटी पर आ जाता है, इसीलिए उसको नियो क्लासिकल पीरियड कहा जाता है। तो ये नियो क्लासिकल का हमने जो है आपको डिवीजन बताया है कि आप अलेक्जेंडर पोप को कहाँ रखोगे। ब्रॉडली अगर हम बात करें तो अलेक्जेंडर पोप का जन्म हुआ था 1688 में, राइट। अब अगर जन्म की बात पूछी जाए कि किस पीरियड में जन्म हुआ है, तो जन्म हुआ है उनका रेस्टोरेशन पीरियड में 21 मई 1688 को उनका जन्म होता है, राइट, 1688 में, और उनकी डेथ होती है थर्टीएथ मई 1744 को, 30 मई 1740 को उनकी डेथ होती है। तो रेस्टोरेशन में, सॉरी 1744, राइट, रेस्टोरेशन में बर्थ होता है और ऑगस्टन एज में उनकी डेथ होती है, और उनका राइटिंग करियर जब शुरू होता है तो पूरी तरीके से ऑगस्टन एज अपने पीक पर होता है, इसीलिए उनकी एज को हमने या लिटरेरी हिस्टोरियंस ने जो है ऑगस्टन एज कह दिया है, राइट। दूसरा पॉइंट यह है कि 1798 में ही नियो क्लासिकल एज क्यों खत्म होता है, ये भी पॉइंट्स आपको बता चुका हूं, फिर से एक बार बताता हूं। 1798 में एक बहुत ही फेमस वर्क पब्लिश हुआ था जिसको सैमुअल टेलर कॉलरिज और वर्ड्सवर्थ ने मिल करके पब्लिश करवाया था, और उस वर्क का नाम था लिरिकल बैलेड्स। क्या नाम था उसका? नाम था लिरिकल बैलेड्स। लिरिकल बैलेड्स में वर्ड्सवर्थ की 19 पोएम्स थी और कॉलरिज की 4, टोटल 23 पोएम्स थी, और इसी को ही प्रीफेस टू रोमांटिसिज्म के नाम से जाना जाता है। रोमांटिसिज्म यहीं से शुरू होता है 1798 से, और लिरिकल बैलेड्स के पब्लिकेशन की डेट है, इसीलिए यहाँ पर नियो क्लासिकल पीरियड एंड होता है। और रोमांटिसिज्म क्या था? Romanticism was a revolt against the traditions established by the neoclassical period, right? It was the revolt against the poetic dictions of 18th century. उसके खिलाफ एक विद्रोह शुरू होता है और उस विद्रोह का नतीजा ये होता है कि लोग माइंड से जो है हार्ट पे शिफ्ट होते हैं, राइट। रेशनलिटी से लोग इमेजिनेशन पर शिफ्ट होते हैं, अर्बन पोएट्री से हम नेचुरल पोएट्री की तरफ बढ़ते हैं, फिक्स्ड मीटर से हम फ्री वर्स की तरफ बढ़ते हैं। यहाँ पर अब हर कोई फ्री है, राइट। यहाँ पर हम जनरलाइजेशन नहीं पार्टिकुलराइजेशन पर आते हैं, जहाँ पर इंडिविजुअलिटी को इंपॉर्टेंस देना शुरू होता है।
और यहाँ पर ऐसा नहीं हो रहा था, यहाँ पर इंडिविजुअलिटी मैटर नहीं कर रही थी, यहाँ पर एज अ होल चीज़ों को देखा जा रहा था और इसीलिए चीज़ें मैकेनिकल हो रही थी यूनिवर्सल के चक्कर में। क्लियर? I hope कि अब ये सारे पॉइंट्स आपको क्लियर हो गए होंगे। और एक पॉइंट ये याद रखिएगा कि एग्जामिनेशन में इन सब पर आपके पेपर में क्वेश्चन बन सकता है, सिर्फ उस पोएम का इंतजार मत करिएगा जो आपके पेपर के सिलेबस में प्रिस्क्राइब्ड है। बाकी ये सारे पोएट्स इंपॉर्टेंट, सारी डेट्स इंपॉर्टेंट है, सारे एज इंपॉर्टेंट है, किसी पर कुछ भी पूछा जा सकता है। इसीलिए आपको बार-बार कहता हूं कि जो पॉइंट्स आपको यहाँ पर दिखते हैं आप इन सारे पॉइंट्स को अपनी कॉपी पे नोट करते रहिएगा, वही आपकी नोटबुक बन जाएगी। इसका इंतजार बिल्कुल नहीं करिएगा कि मैं आपको नोट्स दे दूंगा और आपका काम हो जाएगा। जी नोट्स से काम होगा, लेकिन थर्टी परसेंट, सेवेंटी परसेंट काम आपका इस बोर्ड से होना है, इसलिए don't take this board very lightly, right. बहुत सीरियस पॉइंट्स होते हैं ये जो मैं यहाँ पे लिखता हूँ, उसे कोशिश करता हूँ कि बहुत कम लिखूं, लेकिन फिर भी कुछ ऐसे पॉइंट्स होते हैं जिनके बिना आप काम नहीं चला सकते, उनको मैंडेटरी हो जाता है यहाँ पे लिखना और उन्हीं को लिखता हूँ। इसलिए always keep on writing, always keep on preparing your own notes, that will definitely help you during the examinations. जो प्रिंटेड नोट्स हैं हमारे वो आपसे कोई भी पा सकता है उसको, और उसका भला नहीं होगा, भला उसका होगा आज जिसने जो है लाइव क्लास अटेंड करी है और जिसने वीडियो हमारी देखी है वो मोर बेनिफिटेड होगा in comparison to the one who has merely obtained notes from somewhere else. Alright, आइए उस पोएम पर आते हैं जो अलेक्जेंडर पोप की आपके सिलेबस में प्रिस्क्राइब्ड है, जिसका आप इंतजार कर रहे हैं। पोप का जो सबसे पहला वर्क छपा था वो 1709 में छपा था। उसके बाद 1711 में उनका एक वर्क आता है जिसका नाम होता है एसे इन क्रिटिसिज्म, और उसके बाद 1712 में एक वर्क आता है जिसका नाम होता है, क्या नाम होता है, जिसका नाम होता है the Rape of the Lock.
The Rape of the Lock पहली बार 1712 में पब्लिश होता है। और ये जो 1712 का एडिशन था, 1712 का, पहले इसके बारे में कुछ फैक्ट्स जान लीजिए और फिर मैं अगले एडिशन पर आता हूँ। 1712 का जो एडिशन आया था ये एनोनिमस था। एनोनिमस एडिशन का मतलब होता है कि the name of the writer was not given on the cover page और इनसाइड the book, right. नाम नहीं पता था कि किसने लिखा है जब ये 1712 में छपा था, अननोन राइटर के द्वारा। ये बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है। और इसका दूसरे जो पॉइंट था 1712 एडिशन का कि ये शुरुआत में दो कैंटोज में आया था, ओनली इन टू कैंटोज। और ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, very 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 important question है कि the first edition of the Rape of the Lock कितने कैंटोज में आया था। और एक बार ये क्वेश्चन तो यूजीसी के नेट में पूछा जा चुका है कि कितने कैंटोज में first edition Rape of the Lock का आया था। ये मैंने यूजीसी का पेपर दिया था तब पूछा गया था कि how in how many cantos the first edition of the Rape of the Lock was published, तो वो टू कैंटोज में था। वैसे मेरा क्वेश्चन गलत हो गया था, मैंने थ्री कैंटोज उत्तर लगा दिया था, लेकिन 1712 का जो एडिशन था ये कितने कैंटोज में था? अब आप गलत नहीं करेंगे, मैंने गलती कर दी थी। It was only in two cantos, 712 का जो वर्जन है, राइट। और पब्लिश इसको किसने किया था? एक प्रकाशक का नाम था लाजहा। किसमें पब्लिश हुआ था? लिंटॉट्स मिसालिनी। किसमें पब्लिश हुआ था? लिंटॉट्स मिसालिनी। लिंटॉट्स मिसालिनी में 712 में पहली बार पब्लिश हुआ था ये वर्क, जिसको आप Rape of the Lock के नाम से जानते हो, राइट। और उसके बाद जो है दूसरा एडिशन आता है, बट दूसरे एडिशन से पहले कुछ और इंपॉर्टेंट बात आपको बता देता हूं और फिर हम दूसरे एडिशन पर आते हैं।
दूसरा जो है, दूसरी इंपॉर्टेंट बात यह है कि इसको जो है किसी को उन्होंने डेडिकेट भी किया था, राइट। किसको डेडिकेट किया था उन्होंने इस Rape of the Lock को, ये भी एक बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है आपके पेपर के लिए कि to whom did he dedicate the first canto of, uh, जो है the first two cantos of Rape of the Lock, किसको उन्होंने डेडिकेट किया था, ये एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, राइट। कहिए तो मैं ही बता दूं या तो छोड़ देता हूं आप पर, आप इसे सर्च कर लीजिएगा तो आंसर आपको भी मिल जाएगा। वैसे आप पे नहीं छोड़ूंगा, आपका पेपर है, आप बहुत सारी चीजें तैयार कर रहे हो तो इसी को भूल जाओगे, बाकी आपको सब याद रहेगा। इसलिए एक्चुअली एक इनके फ्रेंड थे जिनका नाम था करिल, राइट। और करिल ने ही इनको एक स्टोरी सुनाई थी एक अरिस्टोक्रेटिक फैमिली के डिस्प्यूट के बारे में। अरिस्टोक्रेटिक फैमिली वो होता है जो सोसाइटी में बहुत हायर क्लास लोग हुआ करते थे, उनको अरिस्टोक्रेटिक कहा जाता था, शाही परिवार के टाइप के लोग हुआ करते थे। और उनका नाम था थॉमस कैरिल, और उन्होंने इस स्टोरी को सुनाया था मिस्टर, अ, जो है अलेक्जेंडर पोप को। क्लियर, अलेक्जेंडर पोप को उन्होंने इस स्टोरी को सुनाया था। और स्टोरी जब अलेक्जेंडर पोप ने सुना और उन्होंने अलेक्जेंडर पोप से रिक्वेस्ट भी किया कि वो एक पोयम इस पर लिख दें, और अलेक्जेंडर पोएम पोट, आ, जो है पोप ने उनके रिक्वेस्ट को मान लिया और फिर उन्होंने लिख दिया पोयम जिसका नाम उन्होंने रखा the Rape of the Lock, right, जिसका नाम उन्होंने रखा the Rape of the Lock. और जब डेडिकेशन की बात आई कि इसको डेडिकेट किसको किया जाए, तो अब उन्होंने डेडिकेट किया सबसे पहले तो अपने फ्रेंड कैरिल को, जिन्होंने उसकी स्टोरी को सुनाया था, राइट। अपने फ्रेंड कैरिल को उन्होंने डेडिकेट किया जिन्होंने उसकी स्टोरी बताया था, या कह लीजिए कि जिनके कहने से इन्होंने पोयम लिखी थी उन्हीं को इन्होंने डेडिकेट कर दिया था। अपना पहला version Rape of the Lock का नाम था उनका कैरिल, राइट। तो जब क्वेश्चन ये पूछेगा कि the Rape of the Lock was dedicated to, तो आप उत्तर क्या लगाएंगे, आप कैरिल का नाम याद रखिएगा, उन्हीं को आप लगा देंगे।
According to the British Library, dedication to Arabella Fermor.
Clear. और जब सेकेंड एडिशन आया, लिख देता हूं।
Caryll. जब सेकेंड एडिशन आता है 1714 में, ये पॉइंट ध्यान रखना, तब ये दो कैंटो के बजाय फाइव कैंटोज में आता है। दो कैंटो के बजाय ये फाइव कैंटोज में आता है, फाइव के साथ टू के सामने ये फाइव कैंटोज में आता है। और फिर ये एनोनिमस नहीं रह जाता है, इसके ऊपर नाम भी लिखा होता है बाय मिस्टर पोप, राइट। 1714 का जो एडिशन आता है वो आता है बाय आज है mister Pope in five cantos, और Pope dedicated this second edition to a woman named Arabella Fermor, named Arabella Fermor, F E R M O R, Arabella Fermor, who had once really had a lock of her hair stolen by a suitor, right? जिसका, आ, जिसके नाम पर, जिसके लॉक की बात हो रही है, जिसका एक्चुअल हेयर था, जिसका रेप हुआ था, उसका नाम था एराबेला फर्मर, और उसी को डेडिकेट किया था अलेक्जेंडर पोप ने। इसकी टाइटल की भी थोड़ी सी मीनिंग अगर आप समझें तो लॉक का मतलब होता है हेयर, और रेप जो वर्ड है ये एक फ्रेंच वर्ड है, फ्रेंच वर्ड है रेपरी, और रेपरी का मतलब होता है to cut, right. This word is not, uh, जो है ये कंटेम्प्रेरी जो मीनिंग है रेप की वो नहीं कन्वे करता है, उसको नहीं कन्वर्ट करता है, बल्कि कन्वर्ट करता है उस, आ, मीनिंग को जो उस समय फ्रेंच में चल रही थी। रेपरी वर्ड होता है R E P E R, और उसका मतलब होता है रेपरी का टू कट, राइट, काट देना। तो पूरे टाइटल का मतलब था the cutting of the hair, right, ये था the Rape of the Lock, and it was inspired from a real story. जो है टोल्ड किसको बताई गई थी? अलेक्जेंडर पोप को। किसने बताया था? उनके फ्रेंड कैरिल ने, और कैरिल ने ही उनसे कहा था इस बुक को, पोएम को कंपोज करने के लिए, और उन्हीं की एडवाइस मान करके इन्होंने वर्क को अपने जो है लिखा था। पहले टू कैंटोज में पब्लिश हुई और उसके बाद ये फाइव कैंटोज में पब्लिश हो गई थी। क्लियर है? अब तो कोई डाउट नहीं है ना? इतने पर अगर कोई डाउट होगा तो हमको तुरंत बताइएगा, और फिर हम अगर कोई भी क्वेश्चन होगा तो बताइएगा, फिर हम उस पर डाउट आपका क्लियर करेंगे और फिर प्रोसीड करेंगे। 1712 का वर्जन और 1714 का वर्जन। और इतने पर भी अलेक्जेंडर पोप रुके नहीं, इसका एक और वर्जन आया था दो साल के बाद, राइट। 1716 में इसका एक और वर्जन आया और उस एक और वर्जन में इन्होंने कुछ चीजें और ऐड की, थोड़ी चीजें और ऐड किया और अब ऐड कर दिया था एक स्पीच को, और वो स्पीच किसकी थी? क्लारिसा की स्पीच थी, राइट। क्लारिसा की स्पीच थी जिसको इन्होंने जो है 1716 के वर्जन में ऐड किया था। और खैर ये क्लारिसा वाला तो क्वेश्चन आपके पेपर में नहीं बनता है, क्योंकि आपके पेपर में तो सिर्फ कैंटो वन ही प्रिस्क्राइब्ड है, बाकी कैंटोज आज है प्रिस्क्राइब्ड ही नहीं है। पांच में से सिर्फ आपको एक पढ़ना है, तो आपको बेसिकली उस एक की ही बात बताता हूं, सारे को आपको पढ़ना नहीं है, वहां पर कंसंट्रेट करने से आपका कोई फायदा नहीं होगा। क्लियर है? आइए अब बात करते हैं पोएम के नेचर की, ये किस टाइप की पोएम है। किस टाइप की पोएम है ये तो आप भी जानते हैं कि ये किस टाइप की पोएम है, बट मैं भी बताता हूं कि ये किस टाइप की पोएम है। क्लासिकल एज में एपिक लिखी जाती थी खास करके, जैसे कि होमर की एनी आज है ओडिसी है, या होमर की एलियड है, या वर्जिल की एनीड है, तो ये क्लासिकल एज की एपिक थी। और in imitation of the classical epics Alexander Pope wrote this poem. Classical epic और इस पोयम में बेसिक अंतर क्या था? एपिक जब मैंने आपको बताया था तो ये बताया था कि एपिक जो होती हैं deals with serious subject matter. Epic serious subject matter से डील करती हैं। उनके करेक्टर्स गॉड लाइक करेक्टर्स होते हैं, गॉड या सेमी गॉड करेक्टर्स होते हैं, और जिस एरिया को वो कवर करते हैं वो बहुत बड़ा एरिया होता है, या तो बहुत बड़ी कंट्री की बात कर रहे होते हैं, उनको कवर कर रहे होते हैं, जैसे कि महाभारत। महाभारत का जो मुद्दा है, जो उसका, जो उसकी थीम है, जो उस पर पोएम लिखी गई है, वो पूरे राज्य के, पूरे देश से रिलेटेड है, और वो इतना छोटा भारत नहीं है, जो उसने एरिया कवर किया है वो महाभारत है, राइट। जितने भी एशियन सब कॉन्टिनेंट के कंट्रीज थे सब उसमें इंक्लूड थे। तो और उसको जो करेक्टर्स हैं वो कृष्ण टाइप के करेक्टर्स हैं, वो अर्जुन टाइप के करेक्टर्स हैं, दुर्योधन टाइप के करेक्टर्स हैं, कर्ण टाइप के करेक्टर्स हैं, जो कॉमन मैन ना हो करके गॉड लाइक फिगर्स हैं। और जो गॉड लाइक फिगर्स होते हैं वही एपिक के महाकाव्य के पात्र होते हैं, राइट। अब जो अर्जुन का शंख है या जो कृष्ण का शंख है, जो अर्जुन का गांडीव है, वो नॉर्मल धनुष नहीं है, वो शंख बिल्कुल भी नॉर्मल नहीं है, उसके अंदर भी वो डिवाइन पावर है, जो जहां चाहते हैं उसको जहां से जहां से गंगा निकाल देते हैं। और ऐसे ऐसे अस्त्र हैं, ऐसी ऐसी मिसाइल्स हैं कि जिनको जब चाहते हैं नाम लेकर के टारगेट करके छोड़ देते हैं, चली जाती है और मार के फिर वापस आ जाती है। आज तक ऐसे मिसाइल नहीं बनी। वो चीजें यूज होती हैं एपिक में, वो महाकाव्य होता है, वो एग्जैजरेटेड स्टाइल होती है। यहाँ पर क्या हुआ अलेक्जेंडर पोप के साथ, पोप ने उन सारे फीचर्स को कॉपी करने की कोशिश किया और फीचर्स तो कॉपी कर लिया, एग्जैजरेटेड स्टाइल तो कॉपी कर लिया, बढ़ी चढ़ी बातें तो करना स्वीकार कर लिया, कर भी दिया, लेकिन जो सब्जेक्ट मैटर हुआ वो सब्जेक्ट मैटर महाभारत का नहीं हुआ, वो राज्य का बंटवारा नहीं हुआ, वो देश का निष्कासन नहीं हुआ, आज जो है प्रिंस का जो रियल जो है अथॉरिटी जिसकी थी उसको निष्कासन नहीं हुआ, वहां राम जंगल नहीं जाते, वहां पर भरत राज्य से मना नहीं करते। बहुत छोटा सा सब्जेक्ट मैटर लिया और सब्जेक्ट मैटर बिल्कुल वो पर्सनल सब्जेक्ट मैटर था जिससे दूसरे किसी का कोई मतलब ही नहीं था। हुआ ये था कि एक लड़की है अरिस्टोक्रेटिक क्लास की, नेम है उसका एराबेला, और दूसरा जो कैरेक्टर होता है जो इसका सूटर होता है लॉर्ड पैट्री।
राइट। ये इसके जो लॉक्स हैं, हेयर दो इसने रखे थे बहुत लंबे लंबे, और he was interested in her hair, उसके हेयर में इंटरेस्टेड था, and he wanted to cut the hair of Arabella and he cut the hair of Arabella. और because of this raping of hair, cutting of hair, दोनों फैमिलीज में डिस्प्यूट हो गया, दोनों फैमिली में झगड़ा हो गया। इतना छोटा सा मामला था और इतने छोटे से मामले पर पोप ने क्या किया, एक एपिक लिखने की कोशिश किया, राइट। मतलब एपिक तो बड़ी-बड़ी चीजों के लिए लिखी जाती थी, इसने छोटी चीजों के लिए एपिक लिखने की कोशिश की, तो वो एपिक ना होकर के क्या हो गई, एपिक का वो कैरिकेचर हो गया। और जो एपिक की स्टाइल की मॉकरी करता है उसको मॉक हीरोइक जो है मॉक एपिक कहा जाता है। क्या कहा जाता है? Mock epic. अब इस एपिक में जो मेन एपिक होती है उसमें क्या होता है, उसमें वार होता है, राइट। एपिक का तो मेन काम ही है वार, चाहे वो राम रावण का युद्ध हो, चाहे वो दुर्योधन और अर्जुन का युद्ध हो, और चाहे वो आ, ट्रॉय और फिर दूसरी पार्टी ग्रीक का युद्ध हो। तो एक बहुत युद्ध को लेकर के ही महाकाव्य जनरली लिखे जाते हैं, चाहे वो गॉड और सैटन का युद्ध हो। तो सब्जेक्ट मैटर तभी तो ग्रैंड होगा। तो यहाँ पर वार तो है बट वो फैमिली के अंदर डिस्प्यूट है, वो वार यहाँ पर इन्होंने ले लिया, राइट। और एपिक में क्या होता है, हमने आपको बताया कैरेक्टर्स जो होते हैं वो डिवाइन कैरेक्टर्स होते हैं, गॉड और सेमी गॉड कैरेक्टर्स होते हैं। मॉक एपिक में सेमी गॉड कैरेक्टर्स के जगह पर क्या किया इन्होंने, अलेक्जेंडर पोप ने, इन्होंने सुपर नेचुरल कैरेक्टर्स यूज किया। सुपर नेचुरल कैरेक्टर का मतलब कि जो गॉड तो नहीं है बट वो क्या है, सुपर नेचुरल क्या होता है, जो नेचुरल से, जो नेचुरल ना हो या थोड़ा उनसे ऊपर हो, जो भूत प्रेत जिसको आप कहते हो। तो यहाँ पर सुपर नेचुरल का इन्होंने यूज किया, जिसको जो है सुपर नेचुरल मशीनरी कहा जाता है, राइट। तो यहाँ पर जो है वो गॉड का अपीयरेंस नहीं होता, गॉडेस का अपीयरेंस नहीं होता, बल्कि यहाँ जो सुपर नेचुरल मशीनरी का अपीयरेंस होता है वो सिल्प्स होते हैं, वो नोम्स होते हैं, वो सिल्प्स नोम्स के बाद निम्स होते हैं और वो सालामेंडर होते हैं, राइट। ये जो है सुपर नेचुरल एलिमेंट्स है, इनका नाम जान लीजिएगा। ये फोर जो है सुपर नेचुरल मशीनरी के पार्ट हैं जिनको अलेक्जेंडर पोप ने यूज किया है। जैसे निम्स कहाँ रहते हैं? निम्स वाटर में होते हैं। नॉम्स कहाँ होते हैं? नॉम्स अर्थ पर होते हैं। सिल्प्स कहाँ होते हैं? सिल्प्स एयर में होते हैं। और सालामेंडर जो है ये फायर में होते हैं, राइट। तो ये सुपरनेचुरल एलिमेंट्स का यूज किया है उन्होंने यहाँ पर। क्लियर? सिल्प्स, नोम्स, निम्स और सैलामेंडर्स, ये एयर, अर्थ, वाटर और फायर, ये चार जगह पर रहने वाले जो है सुपरनेचुरल क्रीचर्स हैं, जिनका यूज अलेक्जेंडर पोप ने सुपरनेचुरल मशीनरी के रूप में यहाँ पर किया है। मतलब यहाँ पर आ, वो कैरेक्टर नहीं है जो आ, एपिक में अपीयर करता है, यहाँ पर कृष्ण टाइप का कैरेक्टर नहीं है, यहाँ पे लक्ष्मण कैरेक्टर नहीं है, यहाँ पर हनुमान नहीं है जो प्रोटेक्ट करेगा, यहाँ पर प्रोटेक्टर जो है ये कैरेक्टर्स हैं। तो ये कैरेक्टर्स क्या काम किए, एपिक का मजाक उड़ा रहे थे, इसीलिए इसको मॉक एपिक कहा जाता है, राइट। एपिक का एक और नाम है, एपिक को हीरोइक पोएम भी कहा जाता है। और जो मॉक हीरोइक पोएम, जो मॉक एपिक होती है उसको मॉक हीरोइक पोएम कहा जाता है, राइट। क्या कहा जाता है? मॉक हीरोइक पोएम कहा जाता है। और मिस्टर अलेक्जेंडर पोप ने जो the Rape of the Lock की सब टाइटल दी है, वो सब टाइटल है sorry an heroic comical poem in five cantos, an heroic comical poem in five cantos, ये सब टाइटल है poem Rape of the Lock की। क्लियर? ये पोएम की सब टाइटल है रेप ऑफ the lock की, and heroic comical poem in five cantos. मतलब ये हीरोइक भी है और कॉमिकल भी है। ये ही अपने आप में कंट्राडिक्टरी है कि हीरोइक मतलब बहादुरी और कॉमिक का मतलब मजाक, राइट। मतलब बहादुरी का ये मजाक है या मजाक भी बहादुरी से किया जा रहा है, इसको जो है मॉक हीरोइक कहा जाता है, इसको मॉक एपिक कहा जाता है, मॉक हीरोइक पोयम। तो अगर आपके पेपर में क्वेश्चन आएगा कि रेप ऑफ the lock किस टाइप की पोएम है, तो उसका जवाब है कि ये मॉक एपिक है, उसका जवाब है कि ये मॉक हीरोइक पोएम है। अगर पूछेगा इसकी सब टाइटल क्या है, तो sub title an heroic comical poem in five cantos है। अगर पूछेगा कि लिखी कब गई थी, तो पहला वर्जन सब जो है आया था सोलह सत्रह सौ बारह में, दूसरा आया सत्रह सौ चौदह में और तीसरा सत्रह सौ सत्रह में आता है। और जब पूछेगा डेडिकेटेड किसको है, तो डेडिकेटेड है किसको, अराबेला फार्मर को। किसने सलाह दी थी लिखने की? तो आप उत्तर लगाएँगे, उनके फ्रेंड कैरिल ने सलाह दी थी इसको लिखने के लिए। नेचर क्या है इसका? नेचर है मॉक हीरोइक पोएम या नेचर है इसका मॉक एपिक पोएम, और ये जो है हीरोइक कॉमिकल पोएम है। कितने आज है कैंटोज में है? फाइव कैंटोज में है। ओरिजिनली कितने में आई थी? ओरिजिनली दो में आई थी। क्लैरिसा को इसकी स्पीच कब जोड़ी गई है इसमें? तो क्लैरिसा की स्पीच 1717 में जोड़ी गई है, 1717 में जोड़ी गई है, राइट। तो ये इंपॉर्टेंट पोएम आज है चीजें थी जो बाद की हैं, सॉरी जो पोएम के पहले की हैं, जो उस पर पूरी पोएम बेस्ड है। अब आइए थोड़ा सा आपको पोएम के बारे में भी बताता हूँ, उस फर्स्ट कैंटोज के बारे में जो आपके सिलेबस में प्रिस्क्राइब्ड है। इन सारी फैक्ट्स के बाद ये, ये भी जो है फर्स्ट कैंटो की चीजें हैं, मैंने पहले बता दिया है, इनको भी आप नोट कर लीजिएगा, ये भी आपके काम आएँगे आपके पेपर में। यही क्वेश्चन पूछ लेगा कि कौन कहाँ रहता है, सिल्प्स कहाँ हैं, निम्स कहाँ हैं, नोम्स कहाँ हैं, सैलामेंडर्स कहाँ हैं, तो ये आप देखिएगा, इनका उत्तर गलत ना होने पाए। ये सब सुपरनेचुरल मशीनरी के पार्ट्स हैं जिसका इंट्रोडक्शन अलेक्जेंडर पोप ने अपने इस मॉक हीरोइक पोएम में किया है। क्लियर है? कोई दिक्कत, कोई कंफ्यूजन बताइए तो फिर प्रोसीड करें। नो कमेंट्स? चलिए पोएम शुरू करता हूं। ये बुक है जिसका नाम है the Rape of the Lock, और इसमें जो है तीनों एडिशन 1712 के, 1714 के और 1717 के तीनों दिए हैं।
कैंटो वन में टोटल 148 लाइंस हैं, राइट। कैंटो वन में 148 लाइंस हैं। हीरोइक कपलेट में लिखी गई है। हीरोइक कपलेट क्या होता है? आयम्बिक पेंटामीटर, आयम्बिक पेंटामीटर की राइमिंग लाइंस होती हैं, उनको हीरोइक कपलेट कहा जाता है। Rhyming a couple of, couplet का मतलब ही होता है दो, और हीरोइक का मतलब तो आप समझ गए कि एपिक जिसमें लिखी हो वो हीरोइक है। हीरोइक जो है कपलेट में लिखी गई है, आयम्बिक पेंटामीटर में लिखी गई है पोयम, राइट। आयम्बिक पेंटामीटर में पोयम लिखी गई है। पोयम की जब शुरुआत होती है, in the beginning of the poem, poet जो अलेक्जेंडर पोप है वो बताते हैं, राइट, कि एक डायर ऑफेंस किया गया है। Dire offence, D I R E, dire offence. Dire offence का मतलब है कि बहुत सीरियस क्राइम एक हुआ है। Dire offence, O double F E N C E, dire offence बहुत सीरियस क्राइम हुआ है। और इस डायर ऑफेंस का जिक्र वो अपनी पोयम की पहली ही लाइन में कर देते हैं। जैसा कि मैं आपको पढ़ के सुना रहा हूं कि दूसरा ही शब्द है, पहला शब्द है what. What dire offence from amorous causes spring. Amorous का मतलब होता है लव, डायर का मतलब होता है सीरियस। कौन सा एक सीरियस कारण है प्यार में, लव में, right. Serious from dire what dire offence from amorous causes springs, what mighty contests rise from trivial things. ये है पूरी मॉक एपिल, मॉक एपिक। क्या है कि कैसा कंटेस्ट है, कंटेस्ट की बात करता है कि माइटी कंटेस्ट है। माइटी मतलब पावरफुल, कंटेस्ट का मतलब कंटेस्ट का मतलब युद्ध, और किसके लिए वो युद्ध है उसके लिए बोलता है कि बहुत ही ट्रिवियल थिंग है। ये पूरी मॉक एपिक को उसने यहीं पर बता दिया है। ट्रिवियल का मतलब होता है ऑफ नो सिग्निफिकेंस, जिसका कोई मतलब ना हो, बहुत छोटी चीज है। तो बताता क्या है कि एक तो डायर ऑफेंस किया गया है, सीरियस क्राइम किया गया है, माइटी कंटेस्ट भी उसके लिए हो रहा है, जबकि मामला जो है वो बहुत छोटा है। और यही पूरी मॉक एपिक होती है। और इसी पूरी मॉक एपिक की डेफिनेशन अलेक्जेंडर पोप ने अपने पहले ही कपलेट में दे दी है। अब कपलेट में दोनों लाइन राइम होती हैं, तो फिर से सुनिए line, what rhyme offence, sorry, what dire offence from amorous causes, जो है springs, from amorous causes springs, springs है सबसे लास्ट में। दूसरी लाइन जो शुरू होती है, what mighty contest rise from trivial things. पहले वाले में था स्प्रिंग्स और दूसरे वाले में थिंग्स, तो ये दोनों कपल हो गए हैं, ये कपलेट हो गए हैं। अगली दो लाइन सुनिए, आई सिंग। एपिक में क्या होता है, एपिक इन्वोकेशन से शुरू होती है, किसी देवी या देवता को याद किया जाता है, वो प्रार्थना होती है, वो इन्वोकेशन होती है। और पोप ने भी यहाँ पर इन्वोक किया है। वो क्या बोलते हैं कि I sing this verse to Caryll. Caryll वो है जिसने इनको पोएम सुनाई थी, राइट। I sing this जो है जॉन केरिल उसका नाम था, सॉरी थॉमस केरिल नहीं, John Caryll. John Caryll who had asked Pope to write the poem. अगर एक क्वेश्चन आएगा कि पोप ने किसके कहने पर पोएम लिखी थी, तो उसका नाम है John Caryll, right. John Caryll had asked to write the poem, उसने कहा था इनको। क्लियर है? तो I sing this verse to Caryll, muse is due, muse को यहां पर इन्वोक करता है, और किसके लिए? This even Belinda may vouchsafe to view. अब आपको कैरेक्टर्स बताते हैं इस वक्त जो है, जो अराबेला फर्मर है जो रियल में थी, उसके ऊपर जो कैरेक्टर है पोएम में, उस कैरेक्टर का नाम है बेलिंडा, राइट। बेलिंडा उस कैरेक्टर का नाम है जो अराबेला फर्मर पर है, और इस पूरी एपिक की जो हीरोइन है उसका नाम है बेलिंडा। क्लियर?
This even Belinda may vouchsafe to view, slight is the subject but not so the praise, if she inspire and he approve my lays. Belinda का मामला है यहाँ पर, सब्जेक्ट तो छोटा है लेकिन उसकी प्रेज छोटी नहीं है, उसकी प्रशंसा छोटी नहीं है, और यदि वो मुझे इंस्पायर करती है और ही जो है अगर वो अप्रूव कर देता है इसको, तो मैं अपना काम कंटिन्यू करता हूँ। बेलिंडा में जो बेली का मतलब ही होता है ब्यूटी। एक पोएम आपने पढ़ा होगा कीट्स की, आ, जो है कौन सी, आ, ला बेला डेमसन्स मर्सी, ला बेला, बेला का मतलब होता है ब्यूटी, तो बेलिंडा का नाम उसी से बना हुआ है। The word, this word means beauty, but it is also Arabella Fermor's nickname. Arabella Fermor का यही निकनेम था, उसी का नाम यहाँ पर बेलिंडा रखा है। Clear? Well bred lord, lord's assault, a gentle Belle, oh say what strange or cause yet unexplored could make a gentle Belle reject a lord. ऐसा क्या हुआ था जिसके वजह से एक खूबसूरत ब्यूटीफुल लेडी ने एक लॉर्ड को रिजेक्ट कर दिया। इसी पर वो पोयम लिखने जा रहा है, राइट। तो यहीं पर जो है पूरी थीम उसने क्लियर कर दी है। क्लियर? तो ये पूरी जो है पोयम है जिसके बारे में उसने, यह पूरा मतलब सब्जेक्ट है, कंटेंट है जिस पर उसने पोयम लिखा है। क्लियर? और एक दो पॉइंट और यहाँ पर हम बता देते हैं। वैसे पोयम पूरी अगर होती तो बहुत ज़्यादा टाइम लगता है, पहला ही कैंटो है इसलिए बहुत टॉपिक या बहुत टाइम आपको नहीं लगेगा, एक ही क्लास में आपका निपट जा रहा है। ये पूरी पोयम जो है एक टाइप से सटायर है, उपहास है, रिडिक्यूल है। किसका रिडिक्यूल है? इंग्लैंड के तात्कालिक फैशन का, इंग्लैंड के तात्कालिक विमेन का, जो उस समय फैशन चल रहा था, जो डेकोरेशन करती हैं महिलाएँ, जो महिलाएँ इतना पॉजिटिव होती हैं, उन सब के बारे में एक मजाक यहाँ पर उड़ाया गया था। लॉर्ड पीट्रिक जो यहाँ पर रिप्रेजेंट करने वाला कैरेक्टर है, जैसे कि बेलिंडा जो है वो अराबेला फर्मर को रिप्रेजेंट करती है, उसी टाइप से जो है यहाँ पर एक कैरेक्टर है जिसका नाम है लॉर्ड बारोन। लॉर्ड बारोन जो है उसका यहाँ पर जो है लॉर्ड पेट्री को रिप्रेजेंट करता है।
जो उसके हेयर को कट करता है, जो उसके बाल को काटता है, उसका नाम है लॉर्ड बरोन। और बेलिंडा का जो फेवरेट सर्वेंट होता है उसका नाम है एरियल, राइट। एरियल जो है वो एक इनविजिबल कैरेक्टर है जो हमको आपको नहीं दिखता, लेकिन वो बेलिंडा को दिखता है, राइट। बेलिंडा और ये जो है एरियल, ये एक सुपरनेचुरल मशीनरी का ही पार्ट है, ये सिल्फ है जो कहाँ पे रहता है, जो कि एयर में रहता है, सिल्फ है। एयर जैसे हमको इनविजिबल होती है वैसे ये भी हमको इनविजिबल होता है। जब पोयम शुरू होती है तो बेलिंडा जो है सो रही होती है, यद्यपि दोपहर होने वाला है, वो अभी तक जगी नहीं होती है, लेकिन जो सिल्फ है एरियल वो उसको वार्निंग देता है उसके सपने में ही कि some dread event is impending, कुछ जो है बहुत खतरनाक होने वाला है, इसलिए आज बच के रहिएगा। यद्यपि उसको प्रोटेक्ट करने के लिए सिल्फ वहां पे रहेगा, एरियल रहेगा, but she has to pay extra care to herself, उसे अपने ऊपर ज्यादा ध्यान देना है ताकि कुछ गड़बड़ ना होने पाए। तो अगर ये क्वेश्चन आता है कि वार्न किसने किया था बेलिंडा को, तो वार्न उसको किया था उसके एरियल सिल्फ ने, जिसका नाम ही था एरियल। एक क्वेश्चन और है कि बेलिंडा को हमेशा जो है अलेक्जेंडर पोप ने कंपेयर अगर किया है किसी से, तो Belinda is compared with sun, not moon. याद रखिएगा, वैसे ब्यूटी को हम मून से कंपेयर करते हैं, but Belinda is not compared to moon, but Belinda is compared to sun. दो हीरोइंस ऐसी हैं जिनका सन से कंपेयर किया गया है, एक तो बेलिंडा और दूसरा शेक्सपियर ने जूलियट को सन से कंपेयर किया है, जो है मून से नहीं, राइट। मून हमारी नेचुरल जो ट्रेडिशनल ब्यूटी है हम मून से कंपेयर करते हैं, but Juliet and Belinda are compared to sun not moon. इस बात को ध्यान रखिएगा। और उस समय का एक और जो है फैशन था, वो था पेट पालने का। तो Belinda also has a pet, और बेलिंडा का जो पेट है, जो बेलिंडा का लैप डॉग है, उस लैप डॉग का नाम कभी कभी पेपर में आ जाता है, और उस लैप डॉग का नाम है shock, S H O C K. आप शॉक्ड मत होइएगा, ये बेलिंडा के लैप डॉग का नाम है जिसका नाम है शॉक। क्लियर?
तो ये भी क्वेश्चन पेपर में कभी-कभी पूछ लिया जाता है, इसलिए ये भी आपको ध्यान रखना जरूरी है कि क्या-क्या क्वेश्चंस अभी तक आए हैं। तो आने वाले क्वेश्चंस में जो है, आ, इस पोएम से क्वेश्चन आया है कि 1712 में कितने कैंटोज में था, किसको डेडिकेटेड है, किस लैंग्वेज में लिखा गया है, किस नेचर की पोएम है, लैपडॉग कौन है, बेलिंडा का कंपैरिजन किस में है, का जो है किससे किया गया है, और जो है who asked Mister Pope to write the poem, right, the Rape of the Lock. और इन सारे क्वेश्चंस को जो हमने आपको बताए हैं, ये यूजीसी, केंद्रीय विद्यालय संगठन, नवोदय विद्यालय संगठन, डी ट्रिपल एस बी का जो पीजीटी होता है वो, और जो है यूजीसी का जो है नेट का एग्जाम वो, और आपका जो एग्जाम होने वाला है वो, ये वो सारे क्वेश्चंस वहाँ से लिए गए हैं जो हमने आपको बताए हैं। और इससे बाहर अब आपके पेपर में अलेक्जेंडर पोप के Rape of the Lock से बाहर कुछ भी नहीं आएगा। इस बात को अब आप मान लीजिए, आपको कुछ नहीं करना है apart from watching this video twice और thrice, right. Write down the important points, write down the necessary points and questions that I have asked you, या जो मैंने आपको बीच में बताया है, और इसी से आपका काम चल जाएगा। Thank you very much for today's class. Thank you very much for being with me and thank you very much for showing your faith in us. Thank you. Good luck.